हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को Raje study में। आज हम लोग मैथ में त्रिभुज चैप्टर मतलब ज्यामिति का डील करने वाला Geometry देखेंगे, जिसमें हम लोग त्रिभुज का जितना भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन है सारे देखेंगे, बहुत ही अच्छे वे में देखेंगे ताकि आपको मतलब माइंड में एकदम सेटअप हो जाए। इसमें थेल्स प्रमेय और इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बनते हैं सारे देखते हैं, क्योंकि अब एग्जाम का बहुत ही कम डेट बना है, बचा हुआ है, तो उसी से रिगार्डिंग हम लोग तैयारी करेंगे। हमने अभी इससे पहले समांतर श्रेणी का देखे थे, जिससे मतलब पाँच से छः मार्क कराता है, तो आज हम लोग थेल्स प्रमेय के बारे में जानते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। थेल्स प्रमेय जनरली ये होता है, इसको हम लोग निचोड़ भी देखेंगे, जैसे कि हमने यहाँ पे आपके लिए शॉर्टली लिखे हुए हैं कि कैसे क्या होता है निष्कर्ष, वो भी हम जानेंगे, पहले ये देख लेते हैं। थेल्स प्रमेय होता ये है, यदि किसी त्रिभुज के एक भुजा के समांतर एक रेखा खींची जाए, मतलब एक त्रिभुज है उसके भुजा के समांतर, समांतर का मतलब यहाँ पे लिखा हुआ, जब दो रेखा की दूरी, जब दो रेखाओं के बीच की दूरी हमेशा क्या हो, बराबर और आपस में नहीं मिलता हो, तो वही क्या कहलाता है, समांतर रेखा। जैसे ए बी सी एक त्रिभुज है, उसके क्या है कि समांतर हम कोई रेखा लिए, ये क्या हुआ, बी सी के समांतर हो गया, बी सी के समांतर मान के चलो कोई नाम दे दिया डी ई हुआ, इसके समांतर ये रेखा हुआ ना, तो वही कह रहा है यदि किसी त्रिभुज के एक भुजा के समांतर एक रेखा खींची जाए, एक त्रिभुज हमने एक रेखा अपने तरफ से खींचे हैं, तो अन्य दो भुजा को समान अनुपात में विभाजित करते हैं। देखो इसके समांतर हम ये रेखा खींचे तो इस भुजा को ए बी को और ए सी को क्या करता है, ये दो भाग में काट करता है ना, यहाँ पे मिलता है, यहाँ पे मिलता है, डी और ई बिंदु पर। देखो तो कर समान अनुपात में विभाजित करता है। यदि हम डी ई देखें तो डी ई अनुपात बी डी और ए ई अनुपात ई सी, ये दोनों का क्या अनुपात होता है, बराबर होता है। या ये देखें दो त्रिभुज बन रहा है, एक तो ये छोटका त्रिभुज और एक क्या हो ना बड़ा त्रिभुज, तो ए डी अनुपात ए बी मतलब ये छोटका भुजा और बड़ा भुजा, उसी तरह इसका ए ई अनुपात ए सी, यदि इसका अनुपात क्या हो बराबर हो तो वह क्या कहलाता है, थेल्स प्रमेय होते हैं। थेल्स का विलोम वो होता है, थेल्स का विलोम होता है कि यदि उसका जस्ट उल्टा होता है, कोई रेखा किसी त्रिभुज के दो भुजाओं के समान अनुपात में विभाजित करता है। यदि कोई रेखा है, मान के चलो कोई त्रिभुज है, उसमें कोई रेखा मान के चलो ये रेखा उसके समान अनुपात में विभाजित करता है। जैसे क्या देखो डी ए बट्टा बी डी, ए ई अनु ए ई बट्टा ए ई, दोनों का अनुपात क्या है, बराबर है। इसका मतलब क्या हुआ कि ये रेखा ये रेखा क्या है, समांतर है। मतलब जो रेखा दो त्रिभुज को यदि कोई रेखा किसी त्रिभुज के दो भुजा को समान अनुपात में विभाजित करता है, जिस दो को विभाजित करता है ना तो उसको छोड़ के तीसरा भुजा क्या हो जाता है, समांतर हो जाता है। इसका निष्कर्ष क्या हमको निकला कि मतलब कि बी सी अनुपात डी। देखो तो थेल्स प्रमेय के निष्कर्ष देख लेते हैं। थेल्स प्रमेय के निष्कर्ष ये होता है कि एक त्रिभुज दिया हुआ है, उसमें कोई किसी भुजा के समांतर हम एक रेखा खींचे तो क्या होता है कि दो भुजा का अनुपात को बराबर अनुपात में डिवाइड करता है। इसी पे बेस सवाल रहेंगे। तीन का मान दे देगा छः तीन चार, कहेगा इसी निकालो तो आप आराम से निकाल सकते हैं।
थेल्स का विलोम होता है कि यदि कोई त्रिभुज में कोई रेखा समान अनुपात में विभाजित कर रहा है, देखो समान अनुपात में विभाजित कर रहा है ए डी बट्टा बी डी और ए ई बट्टा ई सी, तो क्या होगा कि वह तीसरी भुजा क्या हो जाता है, समांतर हो जाता है। और दो समरूप त्रिभुज, समरूप का मतलब होता है जिसका सभी भुजा सभी सभी भुजा का अनुपात और सभी कोण क्या होते हैं, बराबर होते हैं, तो वह क्या कहलाता है, समरूप त्रिभुज कहलाता है। वही दिया है कि संगत कोण क्या होता है, और अर्थात ए बराबर डी, ए बराबर, और यहाँ पे थोड़ा सा प्रिंटिंग मिस्टेक किए हुए हैं, बराबर इस कोण के बराबर ये कोण होगा, समरूप होगा तो इस कोण के बराबर ये होगा, इसके बराबर ये होता है, समरूप का यही नियम है, मतलब यही होता है। और भुजा का अनुपात ए बी अनुपात पी ए, ए बी बट्टा बी पी क्यू, ए सी बट्टा पी आर, बी सी बट्टा क्यू आर, ये सब क्या होगा, अनुपात बराबर होंगे। और समरूप त्रिभुज का क्षेत्रफल, इस पे बेस्ट बहुत क्वेश्चन आते हैं। दो समरूप त्रिभुज के क्षेत्रफल का अनुपात, समरूप त्रिभुज के क्षेत्रफल का अनुपात क्या होता है कि उनके संगत भुजाओं के अनुपात के योग के बराबर होता है। उसका संगत भुजा ले लेंगे, उसका स्क्वायर कर देंगे, उसका अनुपात कर देंगे, हो गया, उसके बराबर होता है। क्या होता है, दो समरूप त्रिभुज का क्षेत्रफल का अनुपात क्या होता है, दो संगत भुज <coughs> भुजाओं के अनुपात स्क्वायर के अनुपात होते हैं। तो चलिए जो सब अच्छा क्वेश्चन है वो सारे क्वेश्चन को हम डील करते हैं, देखते हैं। जैसे कि इसी के देखो सेकेंड नंबर क्वेश्चन देखो, फर्स्ट तो फर्स्ट में क्या कह रहा है कि बी सी और डी ई, देखो बी सी और डी ई दोनों क्या है, समांतर है, दिया हुआ है। तो कह रहा है ए डी अनुपात, ए डी अनुपात ए बी, मतलब ये छोटका त्रिभुज का भुजा और ये बड़का त्रिभुज का भुजा क्या है, बराबर है, ए डी बट्टा ए बी बराबर क्या है, एक्स, एक्स दिया हुआ है। तो इसमें मतलब एक थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है, मतलब पूरा करके हम देखेंगे। नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं कि इसमें वही बेस्ड है कि पी क्यू अनुपात बी सी है तो क्यू सी का मान ज्ञात करें। तो चलिए दूसरा में देख लेते हैं। इसमें दिया हुआ है कि पी क्यू अनुपात क्या है, मतलब ये जो है पी क्यू, पी क्यू समांतर किसके हैं, बी सी के। वो देखने से भी लग रहा है कि दोनों भुजा कभी मिलेंगे नहीं, तो क्या कह रहा है कि दोनों समांतर है, ये सवाल में दिया हुआ है। सवाल अभी अब हमने देखे थे यहाँ पे कि कहाँ गया क्वेश्चन कि मतलब पी क्यू अनुपात इतना है तो क्यू सी का हमको मान निकालना है। तो क्यू सी कहाँ गया, ये है, क्यू सी ये है। तो हम देखो ये दोनों भुजा अनुपात बराबर है, तो इसका अनुपात और इसका अनुपात और इसका अनुपात इसका अनुपात क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। इसमें यहाँ क्यू एक क्यू का मान एक सेंटीमीटर इसमें नहीं दिया हुआ है, तो क्यू सी का निकल जाएगा कि एक पॉइंट फाइव, क्या कि समांतर दिया हुआ है तो इसके भुजा का अनुपात तो ए बी लिख ही देते हैं।
ए पी बट्टा बी पी बराबर क्या हो जाएगा, ए क्यू बट्टा क्यू सी। क्यू सी का हमको मान कारण निकालने, इसका मान दिया हुआ है वन पॉइंट फाइव, नीचे में क्या है तीन सेंटीमीटर, और ए क्यू का मान भी एक सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो ऊपर में एक बट्टा क्यू सी, तो क्यू सी का मान आप आराम से निकल जाएगा, तीन को दिया हुआ है, चौथा निकालना है। उसी तरह चौ तीसरा सवाल देखते हैं कि दो त्रिभुज है, सब टाइप्स से देख लेंगे कि कह रहा है कि ए बी सी और त्रिभुज डी ई एफ में ए बी बट्टा डी ई और बी सी बट्टा ई एफ दोनों त्रिभुज समरूप होंगे। तो पहले त्रिभुज बना लो, यहीं पे लिखा हुआ है त्रिभुज, चलो इस त्रिभुज से हम इसमें लेकिन नाम दूसरा दिया हुआ है, तो ए बी सी एक त्रिभुज है, एक क्या है डी ई एफ, इसको ए बी सी इसको डी ई एफ मान लेते हैं। तो कह रहा है कि ए बी अनुपात, ए बी अनुपात क्या है डी ई है, तो ये तो होंगे। उसके बाद क्या कह रहा है बी सी अनुपात ई एफ है, तो ये दोनों त्रिभुज क्या हो जाएंगे समरूप हो जाएंगे। तो समरूप कब हो जाएंगे, ये अनुपात ये अनुपात बराबर थे, ये कोण भी ये कोण भी क्या होंगे बराबर होंगे। मतलब क्या कि बी सी अनुपात क्या है न, कोना बी कोना ई के बराबर हो जाएंगे। यदि समरूप होंगे तो ये कोण ये कोण क्या जब दिया हुआ है इसका भुजा का अनुपात इस भुजा का अनुपात इस भुजा का अनुपात इस भुजा का अनुपात क्या है बराबर है, तो उस दोनों के बीच का कोण भी क्या होना चाहिए बराबर होना, अनुपात बराबर है तो कोण भी बराबर होना चाहिए। तो कोना बी बराबर क्या हो जाएगा कोना ई हो जाएगा। तो खोजो कहाँ ये है, तो करेक्ट ऑप्शन ये हो जाएंगे। उसके बाद कह रहा है कि त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में क्या कह रहा है कि एगो समांतर रेखा है, क्या डी ई समांतर रेखा है, डी ई समांतर रेखा है तो क्या करेगा, तो ये तो थेल्स प्रमेय हो गया, तो उसके भुजा का अनुपात क्या होगा बराबर होगा। तो अब खोजो ए डी बट्टा बी डी, ए डी बट्टा बी डी दिया है, हाँ यहाँ पे है ए डी बट्टा बी डी और क्या ए ई बट्टा ई सी, ये दोनों का अनुपात क्या होगा बराबर होगा, तो ये सही हो जाएंगे। ये देखो ये उसी टाइप से है, इस सब भुजा का अनुपात का मान दिया हुआ है, तो देखो इसके भुजा का अनुपात ये हमको दिखाना है कि क्या है कि ये भुजा ये भुजा बराबर है या समांतर है। यदि दोनों भुजा का अनुपात बराबर हो जाएगा तो क्या ये दोनों रेखा समांतर नहीं हो जाएगा थेल्स प्रमेय के विलोम से। तो देख लेते हैं इधर से क्या होगा आठ अनुपात नौ, यदि लिखेंगे ए डी बटा बी डी और ए ई बटा ई सी तो क्या हो जाएगा आठ अनुपात नौ बराबर क्या आठ अनुपात चार पॉइंट पाँच। तो ये मतलब हमको नहीं लगता है कि हो पाएगा, क्योंकि चार अनुपात इसमें क्या दे दिया कि मतलब ये इसमें चार अनु चार पॉइंट कितना दिया हुआ है फाइव दिया हुआ है, तो चार पॉइंट फाइव दिया हुआ है तो चार पॉइंट फाइव ऊपर में आठ ऑलरेडी है, तो क्या हो पाएगा, तो ऐसे में नहीं होगा, क्योंकि मतलब अनुपात मतलब उसका भुजा का बराबर होना चाहिए उसके बाद ही हो पाता। तो ये अगर हाँ ये यदि ऐसे रहेगा कि यहाँ पे क्या रहा था कि मान के चलो क्या कि यहाँ पे यदि हम दूसरा संख्या लेते कि आठ अनुपात नौ है, उसी तरह यहाँ पे क्या हो जाता कि यहाँ पे यदि चार रहता, बट्टा चार अनुपात पाँच रहता, ये दशमलव हटाते तो दस ऊपर में जाता, तो पाँच दूनी दस, पाँच नमा पैंतालीस, तब हो जाता। कहे कि देखो तब आठ बाय नौ हो जाता, तब क्या हो जाता, ये रेखा ये रेखा समांतर हो जाते। कह रहा है कि दो समरूप त्रिभुज के क्षेत्रफल का अनुपात उनके भुजा के क्या होता है, वर्गों के अनुपात के बराबर होता है। तो correct answer option number B हो जाएँगे। अब उसी पे देखो बेस, इस पे और थेल्स के दोनों, ये तीन ही पे आपसे क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं। ये तीन आपको कंठस्थ हो गया, थेल्स के विलोम वाला, थेल्स और थेल्स का विलोम से, तो उसमें तो आप जान ही गए कि भुजा का अनुपात मतलब कोई रेखा यदि समांतर हो तो उसके भुजा का अनुपात बराबर होता है, यदि भुजा का अनुपात बराबर है तो ये दोनों रेखा, तीसरा रेखा क्या हो जाता है, समांतर हो जाता है। और ये एक ये है कि दो समरूप त्रिभुज का क्षेत्रफल का अनुपात क्या हो जाता है, उनके भुजा के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है। देखो दिया दो समरूप त्रिभुज के क्षेत्रफल का अनुपात इतना है तो उसके संगत भुजा निकाले। तो मान के चलो कोई ए बी सी क्या है कि इसी में ले लेते हैं, जैसे ये त्रिभुज ए बी सी और पी क्यू आर है, तो दोनों त्रिभुज की भुजा का अनुपात, तो भुजा का अनुपात लेंगे तो क्या होगा, न क्षेत्रफल का अनुपात दिया हुआ है तो क्षेत्रफल का अनुपात लिखेंगे एरिया त्रिभुज ए बी सी का एरिया ऑफ त्रिभुज पी क्यू आर का क्या हो जाएगा, भुजा का स्क्वायर तो मतलब ए बी का स्क्वायर, इसमें ले लेते हैं पी क्यू का स्क्वायर, इसका मान दिया हुआ है एरिया का अनुपात कितना, चौंसठ बट्टा कितना, एक सौ इक्कीस, ये क्या हो जाएगा ए बी बट्टा पी क्यू इसका स्क्वायर, स्क्वायर अब इस साइड जाएगा तो अंडर रूट में आ जाएगा, तो अंडर रूट कितना चौंसठ बट्टा एक सौ इक्कीस, चौंसठ का आठ इससे क्या बाहर आएगा ग्यारह, तो भुजा हमको क्या आ गया ए बी बट्टा पी क्यू हमको क्या आ गया आठ बट्टा ग्यारह, तो खोजो आठ बट्टा ग्यारह कहीं होगा, तो ये है, तो ये हो गया। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, पूछा हुआ क्वेश्चन सब देख लेते हैं, क्योंकि पूछा हुआ क्वेश्चन अब ज़्यादा आपको बेनिफिट देंगे, क्योंकि वो क्वेश्चन ज़्यादा रिपीट होने के चांसेज होते हैं। तो चलिए स्टार्ट करिए। यदि आप चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, आपका बोर्ड का प्रिपरेशन अच्छा से होगा और हम आपको एक ऐसे सटीकली क्वेश्चन भी देंगे, जब तीन चार पाँच चार दिन बचेंगे तब हम आपको देंगे। इसमें क्या है कि त्रिभुज ए बी सी में क्या है कि त्रिभुज ए बी सी लेते हैं, ए बी सी में क्या है कि डी ई भुजा समांतर है किसके, बी सी के, तो कह रहा है ए डी, तो ए डी तो ये हुआ, ए डी तीन दिया हुआ है और बी डी कितना दिया हुआ है, पाँच दिया हुआ है, ए ई कितना दिया हुआ है, चार पॉइंट आठ दिया हुआ है, और ई सी, ई और सी का मान कारण निकालने के लिए हमने निकाल लेंगे, इसका अनुपात इसका अनुपात इसका अनुपात इसका अनुपात, ए डी बट्टा बी डी, ए ई बट्टा ई सी, तो ए डी बट्टा बी डी में क्या लिखेंगे तीन अनुपात पाँच, और इसमें क्या हो जाएगा चार पॉइंट आठ अनुपात इसको ई सी, तो ई इंटू सी। इसमें से क्या हो जाएगा कि दशमलव उड़ाएँगे तो नीचा में दस आ जाएगा, तो ये पाँच से काटेंगे नीचे नीचे पाँच दूनी दस, ये अड़तालीस है तो दो से काटेंगे तो कितना चौबीस, और ये तीन से कटेगा तो आठ। सिंपल कैलकुलेशन है, अब आप, आप, आप कैलकुलेशन तो कर ही सकते थे। इसी बराबर हमको क्या निकला, आठ निकला। तो आप आसानी से आप इसे सॉल्व कर लिए। तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएँगे। उसी पे बेस है नेक्स्ट सवाल, ये ये भी आप बना सकते हैं। यदि दिया हुआ है कि सम समरूप है तो ए बी बटा ये है तो ये भी क्या होगा, भुजा का अनुपात क्या होता है, बराबर होता है, तो इसका भी मान क्या हो जाएगा, तीन अनुपात तीन बट्टा चार हो जाएगा। कह रहा है कि त्रिभुज ए बी सी में भुजा का अनुपात दिया है कितना, पाँच अनु पाँच बट्टा सात। कह रहा है क्षेत्रफल का अनुपात, क्षेत्रफल का अनुपात क्या हो जाएगा, क्षेत्रफल का अनुपात सीधे उसका स्क्वायर हो जाएगा, यदि दिया हुआ है तो उसका स्क्वायर हो जाएगा। ऊपर में भी इसका स्क्वायर कर दो, नीचे में भी इसका स्क्वायर कर दो, क्योंकि भुजा के स्क्वायर के बराबर होता है त्रिभुज के एरिया का अनुपात। तो पच्चीस बटा क्या हो जाएगा, उनचास हो जाएगा। देखो पच्चीस बटा उनचास, पच्चीस बटा उनचास क्या है, ऑप्शन नंबर ए में है। उसी तरह आप नेक्स्ट क्वेश्चन बना सकते हैं, जो कि ये 2018 में पूछा गया है, तो ये भी आप उसी पे बेस्ड है, इसे भी आप आसानी से डील कर सकते हैं। ये दो बार पूछा हुआ है, इसको देख लेते हैं, उन्नीस और अठारह दोनों में पूछा हुआ है, हो सकता है आपसे भी पूछ दे। दो समरूप त्रिभुज का भुजा का अनुपात दिया हो, ये या तो भुजा का अनुपात दिया रहेगा या उसका क्षेत्रफल का अनुपात दिया रहेगा, ये दोनों पे से आपको क्वेश्चन पूछेगा ही पूछेगा। तो ये भी है, मतलब आएगा ही, नहीं आने का सवाल ही नहीं होता है, आएगा ज़रूर आता है। तो कह रहा है कि दो त्रिभुज के क्षेत्रफल का अनुपात कितना है, तीन अनुपात तीन अनुपात पाँच है, तो इन त्रिभुज का क्षेत्रफल का अनुपात निकाले, तो भुजा का अनुपात दिया हुआ है, तो क्षेत्रफल का अनुपात क्या हो जाएगा कि उसके स्क्वायर के बराबर हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, तीन तीन का स्क्वायर पाँच का स्क्वायर, तो तीन तिया नौ बट्टा पच्चीस, मतलब क्या नौ अनुपात पच्चीस हो गया। तो इसका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। तो ये सब आप थोड़ा सा ये देखो, ये भी उसी पे है, क्षेत्रफल का अनुपात दिया है तो भुजा का सिंपली क्या हो जाएगा, चार सौ सोलह है तो चार आ जाएगा, इक्यासी है तो नौ आ जाएगा, उसका अंडर रूट कर देंगे तो ये निकल जाता है। तो सिंपली आप इसे आप डील कर सकते हैं। इसमें पूछेगा तो ये ये दिया हुआ है तो ए डी बराबर का रहा है, तो ए डी बराबर क्या हो जाता है, A D A D square बराबर होता है सी डी, उसके सामने का जो जो विभाजित करता है उसका गुना होता है, तो दो अनुपात आठ हो जाएगा, आठ दूनी सोलह, तो स्क्वायर है तो स्क्वायर हटेगा तो अंडर रूट में सोलह जाएगा तो क्या हो जाएगा, चार आ गया। इसका आंसर ये हो जाएंगे।
तो इसी पे बेस्ड था, इसमें बहुत ज़्यादा कोई उतना भी नहीं है। तीन ही क्वेश्चन पे आपसे पूछेंगे। ये दो समरूप त्रिभुज दिया रहेगा उसका अनुपात, भुजा का अनुपात, या भुजा का अनुपात दिया रहेगा उसके क्षेत्रफल का अनुपात, या थेल्स और थेल्स के विलोम, ये इस पे क्वेश्चन, इसी पे बेस्ड क्वेश्चन रहते हैं। तो आपको बहुत ज़्यादा कठिन भी नहीं था, आप आसानी से बना सकते हैं, घबराना नहीं है। आपको जिस तरह से हमने बताया उस तरह से आप सारा वीडियो देख लीजिए, दस पंद्रह मिनट का रहता है मैथ का, तो आपका हंड्रेड में हंड्रेड ज़रूर आ जाएंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम नियामक ज्यामिति देखेंगे, जो कि वो भी बहुत ही स्कोरिंग चैप्टर है, क्योंकि हल्का बहुत है और उससे आसानी से बन सकते हैं। Thank you, thank you for watching.